आज हम आपको एक अनोखे मंदिर के रहस्य के बारे में बताएंगे, जिसे बिना देखे उस पर यकीन कर पाना वाकई में संभव नहीं है। Vrindavan में स्थित श्री राधा रमण मंदिर, जहां पिछले 477 सालों से एक भट्टी लगातार जल रही है। कई वर्षों से जल रही इस भट्टी का उपयोग ठाकुर जी की रसोई तैयार करने के साथ-साथ मंदिर में दीपक जलाने में भी किया जाता है। इस भट्टी और रसोई के बारे में बताते हुए सेवायत श्रीवास गोस्वामी कहते हैं कि ये भट्टी हमेशा जलती रहती है। हर रोज इस्तेमाल में आने वाली 10 फुट की इस भट्टी को रात के वक्त ढक दिया जाता है। मंदिर के दूसरे सेवायत आशीष गोस्वामी कहते हैं कि रसोई के अंदर बाहर का कोई व्यक्ति घुस नहीं सकता, सिर्फ सेवायत ही अंदर प्रवेश कर सकते हैं और वो भी केवल धोती पहनकर। एक बार अंदर जाने के बाद पूरा प्रसाद बनाकर ही बाहर आया जा सकता है, अन्यथा नहीं। अगर किसी कारणवश बाहर जाना भी पड़े तो दोबारा अंदर घुसने के लिए फिर से स्नान करना पड़ता है।